असामलेकूम कैसे हैं आप सब मैं हूँ आईशा रिजवान और आज मैंने कराएं बहुत ही मज़ेदार तावर स्टाइल अचारी दाल और चावल दाल चावल तो सभी के बहुत फेवरिट होते हैं आप ये नए स्टाइल के अचारी डाल जरूर प्राय करिएगा और मुझे ब और इसमें हम कुकिंग ऑल गर की प्यास डाल देंगे अ प्यास मैंने एक लीका मिटियम कि और उसको चॉक्ट कर दिया है कि कुकिंग ऑइल स्टार्ट कर देंगे हम थोरा सा कम नेंगे क्योंकि हम थे भगार में लिए जादा प्यास को अच्छे से थोरा सा गूल्डन मोर्र रश्ट मेच ड़िया है मैंने हाय हो अ हो या छोपरे pace के मेच दुटमाटर डाल देंगे चो तो मीडियूm साइ्स के टमाटर यह मैंने हो अछी से चौकति के लिया घग दिमेज है darf आ मिक्स कर लेंगे और अंको सोप्त होने देंगे टो मारे सौप हो गए आप मैसाले णारोहें सबसे बहने हम बढ़ी देंगे 1 खून किसी लाल मिर्च देंगे 1 खून लमक लेंगे 1 खून तरपन तीस्थ के साब एगा मैंनेए 1-5 तीस्पून और इसको पून के खारी मिर्च ताल देंगे 2-3। छोब इसको हम इतना पकाएंगी कि ओयल हमाना सेपरेट हुजाए ये डाल नी है मैंने येलो डाल आधी कपनी है और रेड डाल आधा कपनी है दोड़ों डालों को मैंने आधी गंटे पहले बिगो दिया था और अब इसका पानी इंट्वीन करके मैंने इसमें डाल दिया है डाल डालने के बाद हम इसमे पाने डाल देंगे दोटे तीन लास पानी हम डाल देंगे किसममानी डाल अच्छे से गल जाएं दाल हमने भिगो दीती थे वह पविशी खोड़ रही है इसली अब जंद्दी के हुजाएंगी इसको बॉil ले आएंगे अच्छे से पाना इसको और धुलते रहें घखके पकाएंगे अब हम इसको यह 42-45 मिंट में इजी दी तयाब हो जाएगी यह देखिए हमारी दाल हो गई है जाड़ी हो रही है जाड़ी हो रही है दाल गुल भी रही है और जाड़ी मी होने लगी देखिए आप किती अच्छी दालोरे इसका पानी सा कुछ आते एंच तर्फ डल ना बनाने के लिए हमएं कैस्त ऑध mo mia को सब्साब्सस्थ यह घं goal सबस्क्राइब की अ कि सफ दी और सॉफ दीए है हाफी स्पोन तो दोंजग यह हाफ पेल वहां पानलो जी लिए हाफ इसको हम अच्छे से भून लेंगे, इसकी खुश्बू आने लगेगी, आपको पॉरन से और इसका कलर चेंज हो जाएगा, यह देखे, यह ऐसा हो गया है, अब हम इसको अपनी पन कुट्टी में लेके इमाम दस्ते में अच्छे से पोट लेंगे, कुछ लोग पन कुट्टी कुछ इमाम दस्ता कहते हैं, तो जो भी है इसको इसको इसमें लेके अच्छे से पोट लेंगे इसको, फुर आप मोटा दर दर सा कुट्टा है, हम इसको मिल्कुल बारीक नहीं करना है, यह दिखे, हमने पोट लिया है इसको, यह ऐसा हो गया है, चाने, अब हम चामर रेड स्पोन लस्टन हम इसमें दूरी जादा पॉंट के टी में लेंगे, और इस लस्टन को मैंने कूट लिया है, मिल्कुल बारीक नहीं पीसा वाई है, तो रह सा मुटा मुटा कूटा है, इसको मैंने, जीरा लेंगे वन्की स्पोन, और हरी विर्ची लेंगे एक चॉप, अध अधर इस तरह नहीं हो देना तो इसका फ्रेवर अवैसा हना नहीं आएगा, अच्छे फ्रेवर के लिए हमें लस्टन को बद अच्छा सा ब्राउन करना है, अब इसमें हम तीन ब्लास पानी एक लेंगे, और नमक डाल देंगे, नमक मैंने वन टी स्पून लिया है, आप च अधर देला चावल है, तो मैंने एक लिटे पहले भी दोया था, आप बसमत्ली चावल भी उज़ करते हैं, तो आप आदे घंटा पहले भी बोई लिएगा, और इसको अच्छे से पगाईएगा, 15-20 मिनिट समें इसको पकाना है, कि इसका पानी बेको रें हो देया है चाव भी डाल सकते हैं, अब हम इसमें एक बड़ी लाइची, दो लॉंगे और दो तेज़ पात्के पत्ते डाल देंगे, दम लगाने से पहले ये देखे, चावल इसमें खुशक हो गया, तो हमने इस टाइम पे खड़ा जरम बसाना डाले, और अब हम इसको दम लगा देंगे, पाने कुशक हो गया था, हम दे इसको दम लगा दिया, 15-20 मिंट्स हम इसको पकाएंगे, फिर इसके बाद हम देखेंगे तो वो चावल हमारा ची से स्टीम बन जाएगी, अब हम बगार करते हैं, जो दाल हमने रीडी करी थी, इसको बगार करते हैं, सबसे पहले हमने प्यास जब गोल्डन ब्राउन होने लगे तो खिर हम इसमें अचार का मसाला डालेंगे, वन टी स्पून अचार का मसाला नाने में नहीं है, जो मसाला हम दे रीडी करिया था हो, और हम इसमें दान में बगार लगा देगे, इसका बगार बहुत इंपोर्टेंट है, तो यह आप लोग में सहीं करेगा और बिल्कुल ऐसे ही करेगा जैसे मैं आप लोग को बताया, इसको चाम लोग के साथ सर्फ करें और इंजॉय करें, बहुत मंतिकी और यम्मी दाल, इसकी है यह अचारी दाल, बिल्कुल ढाबश ताइल है, आप लोग जरूर प्राए करिएगा, है यह अचारी दाल, इसकी है अचारी दोग करें लोग करें लोग करें, बहुत मंतिकी और इंज। ऑनने हका जर जरूरे देवा सकते प्राइब।